हम बिल्टिंग कंस्ट्रक्शन सब्जेक्ट कर दे तो आज हम बिल्टिंग कंस्ट्रक्शन का एक नया सुंसरा नाम है सलफेश फैंश्से तो हमरे पास जados है इंपोर्टन चाप्र है सलफेश फैंश तो इस Can पारोन से स्टार्ट estimated Mexican वहता क्या है वर ईस्राइब में दिसक्स करेंगे तो आप उसे परता है कि इस परता होता कि एक सफेस को पनिश्ट करना जैसे कि मैं माल लेता हूँ हमने एक building बना ली माल लेते हैं ये building की हमरे पास wall है ठीक है ये हमरे पास wall है building की तो अभी हमने wall simply बनाई है ये हमरे पास wall ये माल लेते हैं ये wall है और ये जो है इसके नीचे जो है base है ठीक है ये वाल है तो यह वाल जब हम बनाते हैं चाल बिक से बनाते हैं चाल स्टोन से बनाते हैं то ये डिवाल, जो है प्राफरली पตेक्ष नहीं होती है मतलow इसको smooth बनाने के लिए इसको अच्छा बनाने के लिए ताकि देखने से हमारा जो wall है हमारी जो building है वो अच्छी लगे तो वसे ही हम देखेंगे कि हमारे पास कौन-कौन से ऐसी चीज़े हैं जो surface finishes के लिए use होती है और हमारे पास कौन-कौन से ऐसे material है जो हम use करते हैं for the aesthetics of the building तो फस्किस में हमरे पास हम topic जो पढ़ेंगे syllabus करकार्डिंग वो है plastic थीक है plastic क्या होता है तो आपको भी पता होगा plastic के बारे में plastic क्या होता है building construction में इस यूरे निरिंग में plastic क्या होता है तो हम देख जेते हैं इसको plastic is a process of covering rough surfaces and uneven surfaces with plastic material called plaster or mortar to obtain an even, smooth, regular, clean and durable surface प्लस्टरिंग एक ऐसा process है ठीक है plastering is the process यह एक ऐसा process है जिसमें हम cover करते हैं rough surfaces को क्या करते हैं cover करते हैं cover the rough surfaces जितनी भी rough surfaces है जैसे कि मैंने बताया हम stone से या फिर ब्रिक्स से दीवार बना देंगे उसमें rough surfaces होंगी uneven surfaces होंगी rough surfaces का मत्रब हो गया आपका हम अगर बोलें मतलब जो भी spaces है खुट दूरी surfaces होगी uneven आगी मतलब uneven का मतलब होता है एक जैसी नहीं है uneven है ठीक है मतलब मालों यहाँ पर कुछ इस तरीके का है ऐसे जैसे uneven surfaces with a plastic material ठीक है यह एक ऐसा process है जिसमें हम cover करते हैं तहब surfaces को या पिर uneven surfaces को plastic material से थे लिए टूंगी में आपको बताओंगा कि plastering के लिए कौन सा material material यूज़ करते हैं आपको पता होगा कि प्लस्त्रिंग के लिए हम कौन सा material यूज़ करते हैं तो इसको ही हम plaster करते हैं इसको ही हम करते हैं plaster और motor to obtain and even smooth regular clean and durable surface ठीक है तो ये सारी चीजे इससे हमें मिल जाती है PLASTERRING से क्यों क्वेड करते हैं हमें जो कोई भी surface बेज इवन चाहिए हो, स्मूथ चाहिए हो, रेगुलर चाहिए हो, clean and durable चाहिए हो, तो हम प्लस्टर का यूज करते हैं, ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं, प्लस्टर की, प्लस्टर क्या होता है, a mix of lime and gypsum, sand and water, ठीक है, तो प्लस्टर होता है, हमारे पास एक mixture, ठीक है, क उसके साथ send, रेथ होती है, उसके साथ, उसके साथ हमारे पास water होता, mix, तो वो होता हमारे पास cluster, तो जो हम mostly cluster use करते हैं, वो हम cement cluster use करते हैं, cement cluster में क्या होता है, यहां पर lime, gypsum की जगापे क्या होगा, cement होगा, बाकिस में sand होगी and water होगा, ठीक है, या अगर आपने lime यूज करना तो लाइभ यूज करेंगे या फिर उस करेंगे यूज करेंगे वाकर यूज करेंगे सम्ताइम्स विल्पाइब्र थे तो कुछ टाइम पर अगर हम कभी कभी संपर आड करते हैं वह बाद की बात है इसको करने के लिए हम फाइब करते हैं अब हमने बात की कि प्लस्तर हम करते हैं उसका हमारे ऐसे हैं क्ली के लिएंघ कि तक हम रख लात है उसके बाद लाय मार पैस आप यूज्ज टे ओ определ कर दो शुम्म का यूजंद नहिए उसके बाद है तरे च氣ला यूज करते हो उसके बाद शॅब बाद यूज़ करते हैं अब इसके बाद वाटर यूज़ करते हैं और उसके बाद अडिक्टर यूज़ करते हैं तो यह मैंन मटीरियल है प्लस्टिंग के और यह उप्टी को करते हम प्लस्ट प्लस्टिंग की प्रापर्टी को करने के लिए उसे हम अल Kath indem i hope आपको समझ में आ रही हो अगर पिर भीаль को क ministry session में पूछ सकते हैं नेक्स टापिक हमारे पास है objectives अ प्लस्टिंग ठीक है तो हमने plaster देखा क्या होता प्लस्टिंग देखा Plusting में कौन-कौन से material यूज हो रहे हैं वो हमने देखे अब हमने देखने इसके objectives ठीक है हम क्यों प्लस्टिंग करते हैं प्लस्टिंग करने की क्या जोड़ थे हमें तो उसके objective हमारे पास है फस्ट है हमारे पास प्लस्टर प्रवाइड से smooth regular clean and durable surface with improved appearance ठीक है तो प्लस्टर करने से हमारे पास क्या होता है हमें कोई भी surface जो है स्मूथ मिल जाती है वह स्मूथ हो जाती है स्लिप्ती हो जाती है उसके बाद regular बन जाती है रगलर का मतलब होता है कि वह जो surface है वह उसकी जो life है वह improve हो जाती है ज्यादा हो जाती है इतनी सारी चीज़े हम करेंगे मतलब इतनी सारी चीज़े अगर हो जाएंगी तो उसके साथ साथ क्या हो जाएगी जो appearance है वह improve हो जाएगा मतलब देखने में वह जिस बहुत अच्छी लगेगी ठीक है नेक्स इसका objective है पीपल यूज़ प्लस्टर तु कावर ता बेर स्टोन आर्टिक आन्द वाल्स आफ हॉसस पूर्ट इंसाइड है और ओट साइड तो पीपल जो है जो वाल्स पे प्लस्ट साइड रेला साइड में यूज़ करते हैं मतलब बोट साइड करते हैं यह कि अंदर वाली साइड भी और भार वाली साइड भी और यह अच्छी को पास्टर कर देंगे लेगी नेक्सिस इसका उब्जेक्टिव है प्लस्टर केंग और और पॉलस मटीजल ठीक है तो जैसे कि हमारे पास राटा पॉल्डिब और यहां किया है जैसे हमने पहले कोई बिल्डिंग बनाई वाल बनाई उसमें कुछ ऐसा मटील नहीं होगा जो अन्सोंड होगा उसमें खराब सब्सक्राइब रचाइब नेग्स ब्रक्राइब को अगरे दिवार पर पड़ती है तो उसे दिवार को एफेक्ट होता है लेकिन जब प्लास्टर करते हैं तो वो क्या करते है। प्लास्टर फ्लास्टर करता है सर्फेस कोुझे सर्फेस पर सब्सक्राइब कि इस वाल की स्रेंथ को भी इंक्रीज करता है। it increases the strength of the wall, plaster have ability to increase the durability slash life of the wall. तो plaster जो है इसमें ऐसी ability होती है, बत्बब इसमें ऐसी power होती है, जो increase करता है, durability. Durability wall की या फिर हम बोल सकते हैं, life wall की increase करता है, durability को हम life पर बोलते हैं, so life increase करता है plaster wall की. तो जो प्रिवेंट करता है प्लासे जैसे कि मान दो यह वाल है यह वाल का ओटर साइड है ठीक है यह इनल साइड है तो अगर ऑटर साइड से मान दो रेन आ गई रेन का जो पानी है है आगर प्लास किया होगा हमने तो इस साइड से इस साइड नहीं जाएगा है इस साइड से यह जय है जो खुछक्लि heightened एक हमेरे पास अच्छा लुक अप्लास पॉफाइड से स्थार यथ खालर वाशाए ठीक है तो एक स्थेबल हमारे पास सलफेश करता अगर हमने paint बगरा करनी हो किसी वाल पे तो पहले हम plaster करते हैं ताकि हमें smooth surface मिल जाए उसके बाद हम क्या करते हैं color wash करते है color wash या फिर paint हम जिसको बोलते हैं वो हम करते हैं ताकि हमारा जो घर है वो देखने में अच्छा लगे plaster provides fire prevention up to certain level up to certain level मतलब कुछ हाथ तक हमें fire prevention से भी यह बचाता मालों में इसमें आग लग जाए दिवार पे तो प्लास्टर अगर किया होगा तो बहुत हमें बहुत limit तक हमारे पास वह fire को prevent करेगा ठीक है तो यह सारे हमारे पास से इसके थे objective से ब्लास्टिंग के आई होब यह सारी चीजें आपको प्लेड होगे होंगे फिल भी आपको कोई भी जोट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं मी करेगा जल्स से इसके रिल भी यह से आपको आपको के घंपको दिए contreगल न northern को चली जल एपको करे इसे jag पासिक्शक्व दोस्टिंग यह सी करेओाट रीक हमारे डबर प्पको के बपको सब्सक्व में ठापको कर दो पता दोischer रहाभ का पता पाड कैं पा मुड़ा नप जैंक सोМठी incluso कर दोट्ह दो. हम समया कीज़ प्रीफिरे की अपाइप आ कीज़ पाइप कुभ रहा को. दोस पाव कैं अर का मुड़ को सावीक पारिय में यूब मुड़ sia का त की, नहीं एक हुआ झाल झाल